Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Slac Pride Cup T20 की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर BCC VS Guwahati town club के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि पूरी टूर्नामेंट हम लोग इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारी टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलने वाले हैं, जैसे कि वर्ल्ड कप की एक ही मैच बाकी है अभी, फाइनल मैच जो कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में होने वाली है, उसका मैच का वीडियो मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ से आईसीसी अरेबियन टी ट्वेंटी के वीडियोस मिल जाएंगे। इसके अलावा ऐसे ई सी एस टी टेन है, इसके साथ साथ यहाँ पर, अ, ट्रिबांगो टी टेन करके भी एक टूर्नामेंट शुरू हो गया है। तो मतलब बहुत सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको एक ही प्लेटफॉर्म यानी कि इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर मिलने वाला है। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा। टेलीग्राम से जुड़ने का फायदा ये है कि हमारी जो भी स्मॉल लीग की या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहती है वो हम यहाँ पर telegram channel पर ही यहाँ पर हाँ, प्रोवाइड करते हैं, वहाँ पर भी हम लोग सेंड करते हैं। इसके अलावा यहाँ से कुछ अपडेट वगैरह रहती है आखिरी वक्त में, यानी कि टॉस के बाद बहुत सारी न्यूज़ वगैरह रहती है, पिच रिपोर्ट वगैरह रहती है, वो सारा अपडेट हम लोग यहाँ पर टेलीग्राम में ही देते हैं। तो टेलीग्राम से जुड़ जाएगा और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में बारह बजकर तीस मिनट पर अमीगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी असम में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो बैटिंग के लिए अच्छी पिच है, हालांकि देखो स्पिनर्स को यहाँ पर ठीक ठाक एडवांटेज है, लेकिन यहाँ पर रन ठीक ठाक यहाँ पर 140-50 के आसपास रन बन सकते हैं। चेजिंग में यहाँ पर ज़्यादातर चेजिंग करने वाली टीम को एडवांटेज था पिछले टूर्नामेंट के अंदर। अभी इस टूर्नामेंट के अंदर टोटल 14 मैचेस खेली गई, जिसमें से 7 मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है, 7 मैच, अ, चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है। अ, बाकी तो यहाँ पर I think, अ, पिछले कुछ मैचेस की बात करूँ तो टीम ने टॉस के पहले चेज करना पसंद किया है, तो I think यहाँ पर भी कुछ ऐसा हो सकता है। बात करें हम लोग यहाँ पर, अ, टीम बूट सीसी की, जिन्होंने 3 मैच खेली जिसमें से 2 जीती एक हारी। ओपनिंग में यहाँ पर अतुल सिंह और विशाल शाह ने ओपनिंग करवाया। देखो अतुल सिंह की बात की जाए तो 20 रन किए थे इन्होंने लास्ट मैच के अंदर, इसके पहले 2 मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया था, वो थोड़े से नीचे भी थे। तो अगर कोई चॉइस ना मिले तो ट्राई करेगा, I think continue यहाँ पर ओपनिंग करवा सकता है। ओवरऑल 18 मैच के अंदर करीब 17 की एवरेज से 272 रन है और बैटिंग ऑर्डर में ऊपर नीचे होता रहता है। विशाल शाह को आप लोग जरूर ट्राई करिएगा, क्योंकि ये यहाँ पर एक अनुभवी प्लेयर है, सीनियर प्लेयर्स के साथ खेला हुआ प्लेयर है, तो इनसे आप लोग कहीं ना कहीं एक्सेप्टेशन रख सकते हैं। 60 रन किए थे इन्होंने सेकंड लास्ट मैच के अंदर। इसके अलावा ऐसे बात करते हैं जीतू अली की, तो जीतू अली लास्ट मैच के अंदर हमारे लिए ट्रम्प कार्ड थे, जहां पर इन्होंने 39 रन किए, एक विकेट निकाला और आगे भी हम लोग इनके साथ कंटिन्यू करेंगे। देखो ये बंदे ने पहली मैच के अंदर ओपनिंग करवाया था, तो बैटिंग ऑर्डर में ऊपर नीचे होता रहेगा इनका, ओपनिंग में आ सकते हैं, चांसेस है यहाँ पर। बाकी कौशिक गिरी की बात करूँ तो पहली मैच के अंदर हमने इनको वाइस कप्तानशिप दी थी, पिछली दोनों मैच की बात करूँ तो हम लोग इनको एज अ प्लेयर लेके जा रहे हैं, मतलब साफ है आप लोग इनको कप्तान वाइस कप्तान करना चाहो तो कर सकते हैं। Amit Sinha very important, definitely लेके जाना है, क्योंकि यहाँ पर ओवर्स करवा रहे हैं और ये बंदा जब भी ओवर्स करवाता है तब कुछ ना कुछ बड़ा करता है।
हालांकि अभी तक एक एक विकेट ही निकला है, लेकिन दो तीन विकेट वाला परफॉर्मेंस आना बाकी इनकी तरफ से। तो जो लोग रिस्क ले सकते हैं इनको कप्तान वाइस कप्तान भी कर सकते हैं पर अमित सिन्हा को। परवेज अजीज से बहुत सारी उम्मीदें थी, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था कि ओपनिंग करेंगे। ओपनिंग तो इन्होंने सेकंड मैच के अंदर टॉप में खेला, इसके बाद दो मैच के अंदर काफ़ी नीचे खेले, जहाँ पर इन्होंने नीचे खेले वहाँ पर दो मैच के अंदर छः छः रन किए, जहाँ पर ऊपर खेले वहाँ पर पच्चीस रन किए। तो मतलब अगर ऊपर खेलेगा तो यहाँ पर तगड़ा एडवांटेज दे सकता है एक बार फिर से। Rishikesh Tamuli wicket keeping section से थोड़ा सा नीचे खेल रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर बीस चौबीस जैसे रन कर रहे हैं। देख लेते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से कौन सी चॉइस है, इसके अलावा इसके ऊपर डिपेंड करेंगे, क्योंकि ये थोड़े से नीचे खेलते हैं तो थोड़ा सा रिस्क रहेगा। हालांकि ये कंडीशन के ऊपर डिपेंड करेगा, क्योंकि काफ़ी तगड़ा मारता है, अगर विकेट जल्दी नहीं गिरी तो उस कंडीशन में इनको ऊपर भी भेजा जा सकता है। एस के जानम ने पहले मैच के अंदर चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी, एक विकेट भी निकाला था, फिर भी लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं करवाई, तो अभी के लिए हम लोग इनके इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकते। आयुष्मान मलाकार को जरूर लेके जाना है यहाँ पर, विकेट टेकर गेंदबाज है और डेफिनेटली यहाँ पर दो तीन ओवर्स की गेंदबाजी करेगा तो इनको लेके जाएगा। बाकी रोहित सिंह लास्ट मैच के हमारे वाइस कप्तान थे और आगे भी कप्तान वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट पिक है, क्योंकि हमने दो बार इनको वाइस कैप्टनशिप दी, यहाँ पर भी दी, इन्होंने तीन विकेट निकाली और लास्ट मैच के अंदर बंदे ने सात विकेट निकाली थी। पहली मैच की बात करूँ तो सिलेक्शन भी इनका दस परसेंट पंद्रह परसेंट सिलेक्शन था, वहाँ पर इन्होंने चार विकेट निकाल के हमको वन साइडेड विनिंग करवाया। तो मैच विनर प्लेयर है तो इनको डेफिनेटली हम लोग लेके जाएंगे। इसके अलावा ऐसे बात करें चिंटू डेका की, चिंटू डेका ने यहाँ पर सेकंड मैच के अंदर दो विकेट निकाली थी। हालांकि ये डेथ ओवर स्पेशल गेंदबाज है तो ओवर्स करवा सकता है। लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं करवाई, लेकिन यहाँ पर ओवर्स करवा सकता है, तीन चार ओवर्स की गेंदबाजी करवा सकता है, ध्यान में रखिएगा। संदीप रबा भी ने रबा ने भी ओवर्स नहीं करवाए, बाकी ये दोनों यहाँ पर विकेट टेकर गेंदबाज है, तो इनसे आप लोग बॉलिंग से उम्मीद कर सकते हैं, खासतौर पर यहाँ पर चिंटू डेका के ऊपर। इसके अलावा स्टार्टिंग ओवर्स की बात की जाए तो कौशिक गिरी के साथ अमित सिन्हा, डेथ ओवर्स की बात की जाए तो रोहित सिंह के साथ यहाँ पर ए मलाकर डेथ में डाले थे। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे आपको, तो जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन करना रहेगा। अब बेंच के प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पुरकायस्था हो, अपिलस गोगोई हो, यहाँ से निप्पन डेका हो, पुष्पराज शर्मा हो, सारे के सारे यहाँ पर कप्तान वाइस कैप्टनशिप की चॉइस वाले प्लेयर है, तो इनको डेफिनेटली लेके जाना है। आ, बात करें हम लोग यहाँ पर जीटीसी की, जो कि तीन मैच के लिए, जहाँ से दो मैच वो जीती है, एक मैच वो हारी है। ओपनिंग में सुमित कश्यप दिखेंगे आपको यहाँ पर महानंदा बोरा के साथ। महानंदा बोरा लास्ट मैच के अंदर हमारी टीम का हिस्सा थे, जहाँ पर इन्होंने 43 रन किए और आगे भी हम लोग इनको लेके जा सकते हैं, क्योंकि इससे पहले इन्होंने ओवर्स भी करवाई थी एक मैच के अंदर। ओवरऑल छत्तीस मैच के अंदर बाईस विकेट है, तो बैटिंग से ज़्यादा आपको बॉलिंग बॉलिंग से एडवांटेज दे सकते हैं। सुमित कश्यप बैटिंग बॉलिंग दोनों करवा रहे हैं, एज अ प्लेयर के साथ कप्तान वाइस कैप्टनशिप का रिस्क ले सकते हैं। विशाल शर्मा को हमें एज अ प्लेयर लेके जाना है, पंद्रह रन के साथ एक विकेट, यहाँ पर इक्कीस रन के साथ एक विकेट, लास्ट मैच के अंदर विकेट नहीं मिली, बैटिंग से एक रन किया। युवराज तिवारी जो कि पहली दो, मतलब बीच वाली दो मैच के अंदर रन किया। ओवरऑल प्लेयर अच्छा है यहाँ पर, करीब तीस की एवरेज है यहाँ पर, बीस मैच के अंदर चार सौ अस्सी के करीब रन है, तो भरोसा कर सकते हैं। ध्रुव बोरा लास्ट मैच के अंदर हमारे कप्तान थे, जहाँ पर इन्होंने 46 रन किए, एक विकेट निकाला। आगे भी हम लोग इनको कप्तान वाइस कैप्टन ही करेंगे, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करवा रहा है यहाँ पर, और वो भी पूरी ओवर्स करवा रहे हैं। टीम के भी कप्तान है और हमारी टीम के भी कप्तान रहेंगे। इसके अलावा ऐसे बात करें अब्दुल अजीज कुरैशी की, तो ये भी बेहतर पिक है, इनको भी शुरुआत की मैचेस के अंदर हमने कप्तान किया था, कर सकते हैं वैसे।
हालांकि इनसे भी बॉलिंग से मुझे बहुत ज़्यादा उम्मीद है, इवन तीन चार विकेट वाले परफॉर्मेंस की उम्मीद है इनसे। हालांकि इतना बड़ा परफॉर्मेंस दिया नहीं, लेकिन ध्यान में रखिएगा दे सकता है। जिस तरह से रोहित सिंह ने पिछले मैच के अंदर सात विकेट निकाली, इस लेवल का परफॉर्मेंस दे सकता है। इतना बड़ा नहीं तो यहाँ से तीन चार विकेट निकाल सकता है। देवराज शर्मा ओके ओके रहेंगे, जीएल में ट्राई करोगे। अभिषेक गुप्ता विकेट कीपर बल्लेबाज काफ़ी नीचे खेलते हैं। इसके अलावा ऐसे कंगुनन तलुकदार वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेटली लेके जाना है, विकेट टेकर गेंदबाज है। और इसके साथ यहाँ पर निश्चय शर्मा, निश्चय शर्मा ने एक निश्चय कर लिया, पहले मैच के अंदर विकेटलेस देने के बाद इन्होंने एक निश्चय कर लिया कि अभी विकेटलेस नहीं जाऊंगा। पिछले तीनों मैच के अंदर विकेट निकालते आ रहे हैं तो इनको डेफिनेटली लेके जाएगा। इसके अलावा ऐसे पृथ्वी रूप चौधरी की बात करें तो ये लास्ट मैच के अंदर शायद यहाँ पर सब्सिट्यूट हो गए थे, क्योंकि यहाँ पर पाँच मैच के अंदर तीस की एवरेज से एक सौ अठारह रन है, बैटिंग से कहीं ना कहीं ये ऊपर आ सकता है। तो अभी के लिए इतना बड़ा रिस्क लेने की जरूरत भी नहीं है। स्टार्टिंग की बात करूँ यहाँ पर ओवर्स की, तो अब्दुल अजीज़ कुरैशी और यहाँ पर ध्रुव बोरा स्टार्ट किए। डेथ ओवर्स में यहाँ पर अब्दुल अजीज़ कुरैशी के साथ यहाँ पर सुमित कश्यप ने डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे आपको, तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। गोकुल शर्मा ने पहली दोनों मैच का अच्छा परफॉर्मेंस किया था, फिर तेरह रन किए, इसके बाद लास्ट मैच खेले नहीं है। बाकी यहाँ पर मुंडा ने एक मैच खेला था लेकिन बैटिंग नहीं आई थी। और बाकी यहाँ से कौन खेल सकता है, मृत्युंजय साइकिया खेलेंगे तो ओपनिंग करेंगे, गाड़ी गांवकर खेलेंगे तो यहाँ पर डेफिनेटली ओपनिंग ही करेंगे ये, और विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेंगे। साहिल जैन अगर खेलेंगे तो चौथे नंबर पर खेलेंगे। आकाश सेन गुप्ता खेलेंगे तो ऐसे बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको एडवांटेज दे सकते हैं, खासतौर पर यहाँ पर बॉलिंग से चार ओवर्स की पूरी गेंदबाजी करेंगे। रंजीत माली विकेट टेकर गेंदबाज है। और अभिनव चौधरी की बात करते हैं थोड़े से इनकंसिस्टेंट रहेंगे, लेकिन इनसे आप लोग बॉलिंग से उम्मीद कर सकते हैं। तो बेंच के प्लेयर में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनकी अपडेट भी मैं आपको टेलीग्राम में दे दूंगा। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी डेमो फैंटासी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से यहाँ पर ऋषिकेश तमुली हमारी टीम के अंदर रहेंगे, गुप्ता काफ़ी नीचे खेलते हैं। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो परवेज अजीज है, इनके साथ यहाँ पर विशाल शाह है, इनके साथ यहाँ पर ध्रुव बोरा है, सुमित कश्यप है, अमित सिन्हा है और इनके साथ यहाँ पर रोहित सिंह हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी यहाँ से चॉइस की बात करूँ तो चॉइस कुछ खास बड़ा रिस्क लेने की जरूरत है नहीं। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ पर अब्दुल अजीज कुरैशी और कौशिक गिरी हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर आप लोग जीतू अली को ले सकते हैं। देखो परवेज अजीज काफी नीचे खेल रहे हैं तो इस प्लेयर के ऊपर रिस्क लेते हुए आप लोग यहाँ पर जीतू अली को ले सकते हैं। जीतू अली यहाँ पर टॉप में बैटिंग भी करवा रहे हैं, साथ में यहाँ पर ओवर्स भी करवा रहे हैं, तो ये रिस्क आप लोग ले सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर निश्चय शर्मा और के तलुकदार हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर आप लोग विशाल शर्मा को भी ले सकते हैं। I think यहाँ पर विशाल शर्मा सेफ रहेंगे, किन की जगह पर, तो परवेज अजीज की जगह पर हम लोग यहाँ पर विशाल शर्मा को ले लेंगे। टीम की बात करते हैं तो टीम के कप्तान रहेंगे हमारे ऐसे ध्रुव बोरा, वाइस कैप्टन यहाँ पर आर सिंह रहेंगे। इसके अलावा चॉइस की बात करूँ तो अब्दुल अजीज कुरैशी बेस्ट और सेफ चॉइस है। बाकी कुछ रिस्क लेना चाहो तो यहाँ पर अमित सिन्हा को आप लोग कप्तान वाइस कप्तान कर सकते हैं। बाकी तो मेरी टीम कुछ इस तरह से रहेगी, इसमें कुछ बदलाव वगैरह हो सकते हैं। फाइनल टीम जो भी रहेगी वो टेलीग्राम में दी जाएगी आपको, तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है।
वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग करोगे क्या? देखो करना कुछ नहीं, सिंपल सी बात है। आप लोग यहाँ पर वीडियो देखने के लिए आए हो, वीडियो पूरा देखो, अच्छे से समझो, सारे प्लेयर्स के बारे में मैंने डिटेल से बताया हुआ है। यहाँ तक कि जो बेंच पे प्लेयर है, बेंच के प्लेयर के ऊपर भी मैंने डिस्कस किया क्या कौन सा प्लेयर खेल सकता है। तो सारे प्लेयर्स के बारे में मैं डिटेल से समझाए, अच्छे से समझो, अच्छे से टीम बनाओ, अच्छे से अपने खुद की विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।